Hello everyone, welcome to my YouTube channel English literature zone. आज के वीडियो में हम लोग TMBU University का सेशन 2020 से 23 वालों का पार्ट 2 का पेपर 4 का क्वेश्चन देखेंगे कि कैसा क्वेश्चन आया और जो हम सजेशन दिए थे उससे कहाँ तक क्वेश्चन मैच किया। ठीक है, ये जो एग्जाम हुआ है पार्ट 2 पेपर 4 का वो 4 मई 2023 को हुआ है और एग्ज़ाम मतलब एक साल लगभग सेशन लेट चल रहा है, तो 2022 आप देख सकते हो क्वेश्चन में एग्ज़ाम डेट दिया हुआ है। यहाँ पे आप इंग्लिश 4 लिखा हुआ देख सकते हो। तो ये पेपर 4 का क्वेश्चन है, इससे पता चलता है। टाइम हमेशा की तरह आपको 3 आवर मिलता है, 100 मार्क्स का एग्जाम होता है। ठीक है, तो जो भी बच्चे मेरे सजेशन के थ्रू प्रिपेयर किए हो, जो भी स्टूडेंट या फिर मेरे नोट्स के थ्रू प्रिपरेशन किए हो ना, तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताना कि आप लोग का एग्जाम कैसा रहा, कितना ऑब्जेक्टिव सही हुआ और रिजल्ट के बाद रिजल्ट भी शेयर करना। आप लोग के आसपास अगर कोई इंग्लिश ऑनर्स का स्टूडेंट है या कोई इंग्लिश ऑनर्स लेना चाह रहा है तो उन लोग को मेरा चैनल जरूर रिकमेंड करना ताकि उन लोग की भी हेल्प हो पाए। ठीक है, तो आगे हम लोग अब क्वेश्चन देखते हैं कैसा क्वेश्चन आया हुआ है और ऑब्जेक्टिव भी सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हो आया है explain with reference to the context any three of the following. हम आप लोग को पहले ही बताए थे कि स्टार्टिंग में आपको 3 एक्सप्लेनेशन आएगा जो कि एट थ्री जो ट्वेंटी फोर मार्क्स का है, मतलब हर एक्सप्लेनेशन आपको एट एट मार्क्स का है। तो नंबर ए में जो है वो टू फिट मैन डेंटे डीप करके आया हुआ है, इसी के और में रीडिंग मैक थे फुल मैन करके आया हुआ है। तो ये दोनों एक्सप्लेनेशन हम अब की बार के लिए इंपॉर्टेंट बताए थे, दोनों में से आपको कोई एक ही लिखना है। तो आप लोग जो भी प्रिपेयर किए होंगे, हम वीडियो भी अपलोड कर दिए थे एक्सप्लेनेशन का और पीडीएफ भी टेलीग्राम पे अपलोड कर दिए थे। तो जो अब आप लोग प्रिपेयर किए होंगे चैनल के थ्रू कन्फर्म है, ये वाला ए वाला ऑप्शन तो कन्फर्म कर लिया होंगे, तो 8 मार्क्स का तो कन्फर्म मैच कर गया जो हम सजेशन दिए थे उसी से। अब बी नंबर वाला देखते हैं। बी में आया हुआ है misery taught him nothing more than defiant, ऐसे करके लाइन आया हुआ है। तो ये वाला जो एक्सप्लेनेशन है the mayor of Casterbridge से आया हुआ है और ये वाला लाइन हम इंपॉर्टेंट बताए थे कि ये इंपॉर्टेंट है, प्रिपेयर करके जाना। ठीक है, तो ये वाला भी मैच कर ही गया। इसका हम ना पीडीएफ अपलोड कर दिए थे टेलीग्राम पे, तो the mayor of Casterbridge से भी एक्सप्लेनेशन मैच कर गया। तो सी नंबर देखते हैं, बी में एक और दिया हुआ होगा ही सीम करके, ये भी the mayor of Casterbridge से है, बट हम इंपॉर्टेंट वही माइजरी वाला लाइन बताए थे जो कि मैच कर गया। तो सी में जो है यहाँ से हम लोगों को कंफर्म होता है कि सी वाला एक्सप्लेनेशन जो है प्राइड एंड प्रेजुडाइज का आएगा। तो उसमें जो एक्सप्लेनेशन आया है ना हैप्पीनेस इन मैरिज करके आया हुआ है, vanity and pride are different things. तो ये वाला लाइन इंपॉर्टेंट है, ये तो हम बता दिए थे कि वैनिटी वाला लाइन इंपॉर्टेंट है, बट इसको हम सॉल्व करवा के अपलोड नहीं किए थे। ठीक है, तो जो हम रिकमेंड किए थे तो उससे मैच कर ही गया। वैसे भी आप लोग को 4 में से 3 ही लिखना है, तो 3 तो स्टार्टिंग का 2 मैच ही कर गया और डी नंबर वाला जो है the old man and the sea से आएगा, तो उसमें देख लेते हैं कि डी नंबर में क्या क्वेश्चन आया हुआ है। डी नंबर के एक्सप्लेनेशन में आया हुआ है परहैप्स I should करके लाइन है और एक है but man is not made for defeat. ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये हम सॉल्व भी करवाए थे और बार बार मतलब the old man and the sea का जब हम सेंटियागो कैरेक्टर स्केच डिस्कस किए थे तब भी बताए थे कि ये वाला लाइन जो है इंपॉर्टेंट है, एक्सप्लेनेशन में पूछता है अगर लास्ट ईयर नहीं आया हो तो कंफर्म है ये the old man and the sea वाला भी एक्सप्लेनेशन आप लोग अच्छे से लिखे होंगे। तो 3 एक्सप्लेनेशन तो पूरी तरह मैच कर गया है, एक्सप्लेनेशन में आप लोग को कोई भी दिक्कत नहीं होगा जो अच्छे से प्रिपेयर करके गए थे। तो ये एक्सप्लेनेशन वाला सेक्शन हो गया। अब हम लोग सेकेंड नंबर वाला क्वेश्चन देखते हैं।
सेकेंड नंबर में जो क्वेश्चन है वो है इवेलुएट एडमंड ब्रुक और Charles Lamb as an essayist. तो ये 14 मार्क्स का है, तो आपको कम से कम 5-6 पेज में आंसर लिखना ही है, 5 पेज नॉर्मली लिखना ही है। तो हम इसमें ना Charles Lamb as an essayist upload कर दिए थे काफ़ी नॉर्मल लैंग्वेज में, तो आप लोग प्रिपेयर करके गए होंगे और इंपॉर्टेंट ही बताए थे कि चार्ल्स लैम्ब वाला इंपॉर्टेंट है तो प्रिपेयर करके जाना, और एडमंड ब्रुक भी, बट अपलोड एक ही किए थे तो उसी एक में से मैच कर गया, तो आप लोग आराम से लिखे होंगे। अब थर्ड नंबर में आते हैं, तो थर्ड नंबर में जो क्वेश्चन है वो देखते हैं। थर्ड नंबर में जो क्वेश्चन है वो आया हुआ है आपको the mayor of Casterbridge से, ठीक है, यहाँ मेयर ऑफ कास्टरब्रिज है, तो दोनों में से कोई एक करना होता है। तो हमेशा हम आपको बताते हैं ना कि कोई भी क्वेश्चन प्रिपेयर करो, करेक्टर स्केच कुछ भी प्रिपेयर करो, हमेशा एक बैकअप के लिए ना एक समरी जरूर प्रिपेयर कर लो हर उस बुक का, मतलब जैसे the mayor of Casterbridge का ये क्वेश्चन है ना, तो उसका समरी जरूर प्रिपेयर कर लो, क्योंकि एक बुक से ना 5-6 तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो कंफर्म नहीं होता कि कौन सा क्वेश्चन आ जाएगा, कभी थीम आ जाएगा, कभी कुछ मतलब एज ए ट्रेजेडी पूछ दिया जाए, रिस्पॉन्सिबल फॉर इस ट्रेजेडी या सिग्निफिकेंस ऑफ the chance और फेट, इस तरीके से कुछ पूछ दिया जाए तो कंफर्म नहीं होता है। तो इस वजह से हम हमेशा बोलते हैं समरी बैकअप के लिए रखो, तो आप लोग कंफर्म है इस वाले में समरी लिखे होंगे और समरी लिखने में भी अच्छा खासा मार्क्स आ जाता है, बस उसको लिखना अच्छे से होता है, राइटिंग अच्छी रखनी होती है। फोर्थ में जो आया हुआ है वो आया हुआ है discuss Pride and Prejudice as a comic novel of manner और give a character sketch of either Mister Bennet और मिस्टर कॉलिंस, ठीक है। तो बहुत सारा कैरेक्टर होता है तो सारा पॉसिबल भी नहीं होता कि सारा कैरेक्टर स्केच याद किया जाए, तो इसमें भी आप लोग आराम से समरी लिख सकते हो, बस अच्छे से लिखना होता है। फिफ्थ नंबर में भी discuss the main theme of the the Old Man and the Sea, the Old Man and the Sea का मेन थीम पूछा है, और discuss the treatment of nature in the novel. तो ये दो क्वेश्चन आया हुआ है, तो इस अब की बार तो इसमें भी आप आराम से the Old Man and the Sea का समरी लिख सकते हो, जो कि हम काफ़ी अच्छे से काफ़ी पहले बोल दिए थे कि आप लोग समरी कंफर्म प्रिपेयर कर लो, कुछ प्रिपेयर करो या ना करो। तो यहाँ से ये सारा क्वेश्चन हो गया कि आप लोग अच्छे से लिखे होगे तो आप लोग को अच्छा मार्क्स आएगा ही, लगभग सारा मैच किया ही है, ये वाला हो गया। तो अब हम लोग छः नंबर में देखते हैं कि छः नंबर में क्या आया हुआ है। तो छः नंबर में ऑब्जेक्टिव टाइप का आया हुआ है, match the column, 5 marks का। नॉर्मली पेपर 4 में जो है आप लोग को वही आता है, मतलब ट्रू फॉल्स और मैच द कॉलम आता है। तो सबसे पहले जो है अमेरिकन नॉवलिस्ट लिखा हुआ है, तो इसमें से जो अमेरिकन नॉवलिस्ट है ना वो सिर्फ अर्नेस्ट हेमिंगवे हैं। जब भी हम the Old Man and the Sea के बारे में डिस्कस किए हुए हैं तो उसमें बताए हुए हैं कि अर्नेस्ट हेमिंगवे एक अमेरिकन नॉवलिस्ट है, तो ए का अमेरिकन नॉवलिस्ट का अर्नेस्ट हेमिंगवे होगा। दो में है पोएट एंड नॉवलिस्ट, कि पोएट भी हो और नॉवलिस्ट भी हो, तो थॉमस हार्डी जो है वो पोएट भी हैं और नॉवलिस्ट भी हैं, तो दो नंबर का ये हो जाएगा। थर्ड में क्रिश्चियन, तो क्रिश्चियन जो है पिलग्रिम प्रोग्रेस से रिलेटेड हो जाएगा, क्योंकि क्रिश्चियन जो है जायंट डिस्पेयर जो आप लोग के सिलेबस में है उसी का एक कैरेक्टर है, तो थर्ड नंबर वाला ये क्रिश्चियन वाला ये हो जाएगा पिलग्रिम प्रोग्रेस। फोर्थ जो है लाइफ ऑफ द पोएट, हम पहले भी बता चुके हैं लाइफ ऑफ द पोएट आप लोग के सिलेबस में था।
तो इसको जो लिखे हुए हैं ना वो सैमुअल जॉनसन लिखे हुए हैं, जिनको कि हम लोग डॉक्टर जॉनसन के नाम से भी जानते हैं। तो लाइफ ऑफ द पोइट का ये हो जाएगा डॉक्टर जॉनसन। फिफ्थ में है चार्लोट ल्यूकस। तो चार्लोट ल्यूकस जो है ना प्राइड एंड प्रेजुडाइज की एक कैरेक्टर है जो कि जेन ऑस्टिन के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये फिफ्थ नंबर वाला जेन ऑस्टिन हो जाएगा, तो ये फिफ्थ नंबर का ये सही हो जाएगा। तो इस तरीके से आप ये मैच द कॉलम कर सकते हो। ये हो गया। अब सेवन नंबर में जो है वो है state whether the following statements are true और फॉल्स। ट्रू फॉल्स पूछा गया है, तो ये भी फाइव मार्क्स का है। ऊपर वाला मैच द कॉलम भी फाइव मार्क्स का था, ट्रू फॉल्स भी फाइव मार्क्स का है। तो अब लोग हम लोग ट्रू फॉल्स सॉल्व करते हैं। तो ट्रू फॉल्स में जो पहला आया हुआ है वो है Jane Austen wrote Where Angels Fear to Tread, तो ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। पहला जो है ये फॉल्स हो जाएगा क्योंकि Where Angel Fear to Tread ये ई एम फोस्टर लिख रखे हैं, जेन ऑस्टिन नहीं। Thomas Hardy wrote The Mill on the Floss, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा। The Mill on the Floss जो है वो जॉर्ज इलियट लिख रखे हैं, थॉमस हार्डी नहीं लिख रखे हैं। फिर सी में है Doctor Johnson was basically critic and essayist. Doctor Johnson जो थे वो क्रिटिक और एसेइस्ट थे, तो ये ट्रू हो जाएगा। डॉक्टर जॉनसन जो है एसेइस्ट और क्रिटिक थी थे, सैमुअल जॉनसन जिनको कि हम लोग बोलते हैं। अब उसके बाद डी में आता है Ernest Hemingway was written For Whom the Bell Tolls, Ernest Hemingway के द्वारा लिखा गया है। ये जब हम सैंटियागो का कैरेक्टर स्केच डिस्कस किए थे या जो भी अर्नेस्ट हेमिंगवे के वर्क्स के बारे में जब भी थोड़ा बहुत डिस्कस करते हैं तो अर्नेस्ट हेमिंगवे का काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क है For Whom the Bell Tolls, तो ये सही हो जाएगा, ये ट्रू हो जाएगा। जिसका भी ये क्वेश्चन है नॉर्मली इसका ऑब्जेक्टिव तो एक दो ही सही है, दो तीन सही है, जो भी हमको क्वेश्चन सेंड किया है उसका। अब आगे है the pen name Elia was used by Doctor Johnson, तो ये भी गलत हो जाएगा। जब हम चार्ल्स लैम्ब के ऊपर essayist, Charles Lamb as an essayist के ऊपर नोट्स दिए थे आप लोग को, आप लोग अगर वो वीडियो देखे होंगे, आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट भी था आपकी बार के लिए, तो उसमें हम बताए थे कि वो पेन नेम एलिया जो है ना चार्ल्स लैम्ब यूज़ करते थे, थॉम डॉक्टर जॉनसन नहीं, तो ये वाला भी फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये दस नंबर का ऑब्जेक्टिव हो गया। उसके बाद जो है आपको आया हुआ एट नंबर में write short notes on any two of the following, five to ten marks का आपको शॉर्ट नोट्स भी आया हुआ है। तो शॉर्ट नोट्स में क्या लिखना है, जो जो हम बताएं थे उससे कौन कौन मैच किया देख लेते हैं। शॉर्ट नोट्स में तो हम सेटिंग तो आप लोग को इंपॉर्टेंट बताए ही थे कि आपकी बार के लिए इंपॉर्टेंट है, तो एक तो मैच कर गया, बाकी चार में से एक फार्स, फार्स वाला ना पेपर थ्री के टाइम ही हम बताए थे कि इंपॉर्टेंट है, पेपर थ्री में ही बताए थे। तो अगर आप पेपर थ्री के टाइम पे फार्स याद किए होगे तो यहाँ लिख सकते थे, या फिर थोड़ा बहुत बना के प्लॉट भी लिखा जा सकता है। प्लॉट मतलब प्लॉट मतलब कहानी हो जाता है, तो कहानी कैसा है, ये इस तरीके से बना के इस पर पाँच छः लाइन नॉर्मली लिख सकते थे, बट फार्स आप लोग याद कर रखे हो पेपर थ्री के लिए, तो इसमें से जो भी आप लोग लिखे होंगे एक तो कंफर्म हंड्रेड परसेंट मैच कर गया, बट अगर फार्स पेपर थ्री में से मैच कर गया है और प्लॉट को लिखा जा सकता है तो इसमें थोड़ा बहुत दिक्कत हुआ होगा फाइव मार्क्स के लिए, बट जिनको थोड़ा बहुत भी मतलब होगा पहले का याद कि आठ दस दिन पहले आप लोग एग्जाम दिए उसमें आप लोग फार्स याद किए थे, तो वो आप लोग कंफर्म लिखे होंगे। तो यहाँ पे जो है ये क्वेश्चन खत्म होता है, ठीक है। तो आप लोग का कैसा एग्जाम रहा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।